नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप MHARO RAJGARH का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। किसान भाइयों इसलिए बोला है क्योंकि हम सभी किसानों के कर्जदार हैं और किसान इस वक्त संकट में है। लेकिन कुछ लोग ये बोल रहे हैं, कमेंट में आपको बता दूंगा लेकिन दिखाने की आवश्यकता नहीं है, आप लोगों को दुख होगा, मुझे भी दुख होगा। कुछ लोगों ने कमेंट में बोला है कि किसानों को कितना ही मुआवजा दे दो उनका पेट नहीं भरता है। अब एक कहानी के माध्यम से उनको जवाब देना चाहता हूँ। एक कहानी नहीं, एक उदाहरण समझ लीजिए। उदाहरण अच्छा लगे तो किसान पुत्र और जो किसानों को मानने वाले लोग हैं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अब आप जो बदतमीजी कर रहे हैं, जो लोग ये बोल रहे हैं किसानों को कि मुआवजा कितना ही दे दो इन लोगों को, इन लोगों का पेट नहीं भरता है, तो सुन लेना कान खोल करके कि एक उदाहरण आप लोगों के ही लिए, आप लोगों के लिए उठाता हूं और आप ही के बीच में रखता हूं कि आपका कोई बेटा है, आपकी कोई बेटी है और आपने उसे बचपन से पढ़ाया लिखाया, उंगली पकड़कर चलना सिखाया, उसे स्कूल में डाला, स्कूल में पढ़ाई करवाई, मेहनत की उसके पीछे, और स्कूल से जब वो बाहर गई किसी बड़े शहर में 11th 12th में भेज दिया, 11वीं और 12वीं में, फिर कॉलेज में पैसा भरा, लाखों रुपए की फ़ीस बर्बाद की, लाखों रुपए आपने लगाए, संस्कार दिए, शिष्टाचार दिए, उसके साथ मस्ती की, उसके साथ जो जो आवश्यकता उसकी लगी आपने आपके बेटे और बेटी के लिए की। लेकिन जिस दिन उसकी जॉब लगी, पढ़ लिख करके उसने मेहनत की, और जिस दिन उसकी ज्वाइनिंग वाली दिन थी, जिस दिन उसकी जॉब लगी, उसकी जॉब का पहला दिन था, उस दिन उसकी मौत हो जाती है। अब आप लोग कल्पना कीजिएगा कि आप ऐसी स्थिति में क्या करेंगे, आपकी दुर्दशा उस समय क्या होगी। ठीक वही दुर्दशा किसान की हो रही है। किसान ने अपनी फसल को बड़ा किया, उसमें खाद डाला, उसमें दवाई डाली, मेहनत की, उसको निंदवाया, उसको खुदवाया, उसको जो कुछ भी किया, उसकी कटाई भी हो चुकी। कई किसानों की जो फसलें हैं वो कटाई की वजह से बर्बाद हुई है, उसकी कटाई भी हो चुकी, खेत से बस निकालना था, थ्रेसर में डालना था, लेकिन जैसे ही कटाई हुई इंद्रदेव ने बरसात कर दी और उस फसल की मौत हो गई, वो फसल बर्बाद हो गई। अब किसानों की दुर्दशा और आपके बेटे बेटियों की मौत की दुर्दशा को की तुलना आप लोग कीजिए। और जो लोग बदतमीजी कर रहे हैं ना कि कितना ही मुआवजा दे दो, कितना ही बीमा दे दो, इन लोगों का पेट नहीं भरता है, तो सुनो, जिस दिन आपकी गाड़ी ठुकती है ना, आपकी फोर व्हीलर, भगवान ना करे आपके साथ कभी ऐसा हो, आपकी फोर व्हीलर, आपकी टू व्हीलर, जिस दिन उसका एक्सीडेंट होता है ना, तो आप सबसे पहले दौड़ कर किसके पास जाते हैं? बीमा कंपनी के पास जाते हैं कि हमें बीमा दे दो साहब, हमारी गाड़ी ठुक गई साहब, एक बार फोटो देख लो चल के, एक बार घटनास्थल पर चले चलो हमारे साथ।
क्योंकि आप उस बीमे का पैसा देते हैं। तो किसान बीमा क्यों नहीं मांगेगा सर? क्या किसानों ने उनकी फसल का बीमा राशि जमा नहीं की थी क्या? क्या उन्होंने अपनी फसल का बीमा नहीं करवाया था? तो उन लोगों के पेट में दर्द क्यों होता है जब फसल का बीमा मांगा जाता है? कुछ लोग बोलते हैं कि कितना ही बीमा दे दो, कितना ही मुआवजा दे दो। तो जब गाड़ी ठुकेगी तो आप दौड़कर बीमा कंपनी के पास जाएंगे, और जब किसान की फसल बर्बाद होगी तो क्या किसान बीमा कंपनी के पास नहीं जाएगा? उसका अधिकार नहीं है। तीसरी चीज़ ये थी कि मुआवजे वाली बात, कि कितना ही मुआवजा दे दो साहब पेट नहीं भरता। इस अंगूठे के दम पर, किसानों के अंगूठे के दम पर सरकार बनती है सर। तो क्या सरकार की इतनी भी संवेदना किसानों के प्रति नहीं होनी चाहिए? क्या किसानों के प्रति सरकार की जरा सी भी जिम्मेदारी नहीं होना चाहिए? मुख्यमंत्री जी ने वीडियो बनाया 1.5 मिनट का, उसमें बोला कि किसानों को राहत राशि दी जाएगी, मुआवजा दिया जाएगा, बीमा कंपनियों द्वारा बीमा दिया जाएगा, लेकिन कब दिया जाएगा मुख्यमंत्री साहब ने ये नहीं बताया। किसानों की फसल जस की तस पड़ी हुई है। अभी 2 दिन और भारी वर्षा का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी कर दिया है, और अभी 7 दिन और किसान, मध्य प्रदेश के किसान खेतों में नहीं जा सकेंगे सर, क्योंकि उनका खेत गीला है, उनकी फसल बर्बाद पड़ी हुई है खेतों में। लेकिन मजबूरी यह है कि वो खेत से बाहर भी नहीं निकाल सकते क्योंकि पानी भरा हुआ है खेतों में, और अगले 7 दिन और नहीं जा सकते। और 2 दिन अभी भारी बारिश का अलर्ट है, यदि भगवान ना करे कि वो हो, वो बारिश हम नहीं चाहते हैं कि वो हो, अगर वो हो गई ना तो सत्यानाश हो जाएगा। कई लोग बोल रहे हैं कि 70% किसानों की फसल निकल चुकी थी। कभी गए थे खेतों में जाकर देखा था आपने? आपके घर के बाहर निकलिएगा थोड़ा, शहर के बाहर खेत में जाकर देखना कि कितने प्रतिशत किसानों के, आपके ही गाँव में देख लेना, केवल 20 या 30% किसानों की निकली होगी। 70% किसान जो है वो बर्बाद हो चुका है इस फसल का जो नुकसान हुआ है बारिश के कारण इसमें। और आप लोग जो सवाल उठाते हैं ना, थोड़ा सोच समझ के उठाया करो भाई, जो लोग भी उठाते हैं। अब तो नाम उजागर नहीं कर रहा हूँ, आपके कमेंट मैंने पढ़े, रिमूव भी कर दिए, हटा दिए हैं यूट्यूब से। बदतमीजों के कमेंट रखता ही नहीं हूँ मैं। तो ये उदाहरण आपके ऊपर टिका लेना, और किसानों के ऊपर उंगली उठाने से पहले उनकी कहानी तो जान लिया करो कि यार उनका परिवार कैसे चलता होगा। किसानों ने अभी दशहरे पर उनके बीवी बच्चों को कपड़े दिलाए होंगे, किसानों ने बनियों से तेल साबुन खरीदा होगा 6 महीने तक, किसानों ने खाद वाले से खाद लिया होगा, किसानों ने दवाई वाले से दवाई ली होगी, किसानों ने सब कुछ किया होगा उसकी फसल के लिए, और उसकी फसल बर्बाद हो गई। और जब उसके हक में कोई बंदा या कोई भी मीडिया वाला आवाज़ उठाता है तो वो ट्रोल में आ जाता है कि और किसानों के ऊपर आप लोग सवाल कर रहे हैं, कैसे देशवासी हैं आप लोग? राजगढ़ वालों ने सवाल किया किसानों के बारे में, कर लेना सर सवाल, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन किसान भाई इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके उन बदतमीज़ों के मुंह पर तमाचा मारना है आप लोगों को, बिल्कुल मारना है।
और इस कहानी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। हम आपके हक में खड़े हैं और हम आपके हक में खड़े रहेंगे, हमेशा खड़े रहेंगे। और जो लोग धरातल पर जाकर नहीं देखते हैं ना, वो लोग सवाल करते हैं बिस्तर पर पड़े पड़े। ऐसा नहीं होता है सर। किसान और जवान के ऊपर कभी सवाल मत उठाइएगा, कभी उनके बारे में उल्टा सीधा मत बोलिएगा, कभी मत बोलिएगा। बस इतना ही काफ़ी है। बाकी अगर ज़्यादा बोल दूंगा तो कुछ लोगों को मिर्ची लग जाएगी। लेकिन हाँ, उन बदतमीजों से एक बात और कहना चाहता हूँ कि जो आपको अच्छी गाली लगे ना, वो अपने आप को दे लेना। मैं कैमरे के सामने नहीं देता हूँ गालियाँ, क्योंकि फैमिली भी देखती है, परिवार भी देखता है। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को शेयर कीजिएगा और किसान और जवान के ऊपर उंगली उठाने से पहले, सवाल उठाने से पहले, सवाल पूछने से पहले, वैसे तो आपकी औकात नहीं है कि आप किसान और जवान से सवाल पूछे बिस्तर में पड़े पड़े, लेकिन उठाने से पहले 10 बार सोचना। कितनी बार सोचना सर? 10 बार। बहुत बहुत धन्यवाद सर।